sikraura में ग्राम चौपाल का किया गया आयोजन, तमाम योजनाओं के विषय में ग्रामीणों को प्रदान की गई जानकारी। आज शुक्रवार को लालगंज तहसील क्षेत्र के ग्राम पंचायत sikraura में ग्राम चौपाल का आयोजन किया गया। इसमें गांव के पुरुष, महिलाएं और बुजुर्गों ने प्रतिभाग करके अपनी समस्याओं को उपस्थित अधिकारियों के समक्ष प्रस्तुत किया। ग्राम पंचायत अधिकारी राघवेंद्र विक्रम सिंह, प्रधान उमाशंकर मिश्र, मुख्य अतिथि एडीओ सहकारिता राजकुमार बत्रा आदि प्रमुख रूप से मौजूद रहे। ग्राम चौपाल में उपस्थित कर्मचारियों, अधिकारियों तथा ग्राम प्रधान आदि द्वारा ग्रामीणों को सरकार द्वारा चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं के संबंध में जानकारी प्रदान किए जाने के साथ उनकी समस्याओं को सुना गया। इस ग्राम चौपाल में सरकार द्वारा संचालित तमाम योजनाओं के विषय में विस्तार पूर्वक जानकारी प्रदान की गई। ग्रामीणों ने भी खुलकर अपनी बात रखी। इस मौके पर पंचायत सहायक गौरव सिंह, राजेश सिंह, आद्या शंकर, प्रेम नारायण सिंह, राजेंद्र प्रसाद तिवारी और ग्राम सभा के अन्य सम्मानित सदस्य और ग्रामवासी मौजूद रहे। आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत स्वास्थ्य उप केंद्र तिलखरा में हेल्थ एवं वेलनेस केयर सेंटर का हुआ शुभारंभ। आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत स्वास्थ्य उप केंद्र तिलखरा में हेल्थ एवं वेलनेस केयर सेंटर का आज शुक्रवार को पूर्व प्रधान धनंजय सिंह ने शुभारंभ किया। इस अवसर पर स्वास्थ्य विभाग के डॉक्टर मनराज मीना, पूनम पांडे, कई आशा बहुएं तथा क्षेत्र के गणमान्य लोग उपस्थित रहे। डॉक्टर मनराज ने बताया कि स्वास्थ्य उप केंद्र पर प्रतिदिन नियमित रूप से चिकित्सक बैठेंगे, जिससे प्रतिदिन जनता को स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध हो सकेंगी। उन्होंने जनता से आग्रह किया कि वह रोग से बचाव तथा रोग होने की दशा में इस हेल्थ एवं वेलनेस केयर सेंटर पर उपलब्ध सुविधाओं का लाभ उठाएं। इस मौके पर डॉक्टर मनराज मीना, पूनम पांडे, ग्राम प्रधान दिनेश राम, कई आशा बहुएं तथा क्षेत्र के अन्य गणमान्य लोग उपस्थित रहे।
आप सभी ग्रामवासियों से अनुरोध है कि हमारे यहाँ जो ये लाभ मिल रहा है सरकारी दवा का, इसका पूरा आप लोग इस्तेमाल करें। और बड़ी ही अच्छी बात है कि अब हम लोगों को जो है ज़्यादा दूर न जाकर अपने नज़दीक ही ओपीडी पर तिलखरा में दवा का पूरा सहयोग मिलेगा सरकार की तरफ से। धन्यवाद।
छेड़खानी और मारपीट करने वाले एक वांछित अभियुक्त को पुलिस ने उसके घर कमहरिया कुर्थिया से किया गिरफ्तार। वादी थाना tarwa जनपद आजमगढ़ की लड़की के साथ दिनांक 21 दो दो हजार तेईस की रात में अभियुक्त संदीप पुत्र रामभवन द्वारा छेड़खानी करने और गाली गुप्ता देते हुए जान से मारने की धमकी देने के संबंध में मुकदमा अपराध संख्या चालीस बटा तेईस धारा तीन सौ चौवन क चार सौ बावन, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह भारतीय दंड विधान आदि पंजीकृत किया गया था। इसी क्रम में आज दिनांक 24 फरवरी 2023 को उप निरीक्षक शैलेश कुमार यादव मैं हमराह को जरिए मुखबिर खास सूचना मिली कि मुकदमा उपरोक्त से संबंधित अभियुक्त संदीप पुत्र रामभवन राम साकिन कमरिया कुर्थिया थाना tarwa अपने घर पर मौजूद है। इस सूचना पर विश्वास करके उप निरीक्षक मैं हमराह के अभियुक्त के घर पहुंचे, जहां पर अभियुक्त अपने घर पर मौजूद मिला। पूछताछ करने पर उसने अपना नाम संदीप पुत्र रामभवन राम और उम्र 26 वर्ष बताया। मुकदमा उपरोक्त से संबंधित अभियुक्त को giraftari का कारण बताते हुए समय करीब दस बजकर तीस मिनट पर ग्राम कमरिया कुर्थिया से गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम में एसओ बसंत लाल के नेतृत्व में उप निरीक्षक शैलेश कुमार यादव मैं हमराह मौजूद रहे। देवगांव पुलिस ने पच्चीस हजार के इनामी अंतर जनपदीय चोर को कबीरा पुलिया के पास से किया गिरफ्तार, अवैध तमंचा और कारतूस बरामद। पुलिस के अनुसार पिछले दिनों 10 फरवरी 2023 को अभियुक्त अपने साथियों के साथ स्कॉर्पियो से कस्बा लालगंज में एक दुकान में चोरी करने की योजना बनाते समय एजाज अहमद, शाहिद, आदिल तथा विश्वनाथ गुप्ता पकड़ लिए गए थे, परंतु हसीब उर्फ शेरू और छेदी अकील वाकिफ मौके से भाग गए थे। पकड़े गए व्यक्तियों के विरुद्ध थाना स्थानीय पर मुकदमा अपराध संख्या सत्तावन बटा दो हजार तेईस धारा चार सौ एक, चार सौ ग्यारह भारतीय दंड विधान पंजीकृत किया गया था। फरार अभियुक्त की तलाशी की जा रही थी कि दिनांक 24 फरवरी 2023 को प्रभारी निरीक्षक देवगांव गजानंद चौबे, उप निरीक्षक देवेंद्र नाथ दुबे, निरीक्षक अपराध रुद्रभान पांडे और वरिष्ठ उप निरीक्षक रत्नेश कुमार दुबे पुलिस फोर्स के साथ लालगंज भीरा मार्ग पर स्थित कबीरा पुलिया जो देवगांव बरदा बॉर्डर पर है, वहां मौजूद थे कि मुखबिर खास ने बताया कि एक बदमाश फूलपुर में पुलिस मुठभेड़ से बचकर भागा है और वह मोटरसाइकिल से बरदा भीरा होते हुए लालगंज की ओर आने वाला है। मुखबिर की सूचना पर योजना बनाकर पुलिस बल की दो टीम बनाई गई। योजना के अनुसार निरीक्षक अपराध रुद्रभान पांडे को उक्त बनाई गई टीम के साथ कबीरा पुल पर और अन्य टीम वाहन को रोड पर खड़ी करके सतर्कता के साथ चेकिंग करने लगे। कुछ देर बाद एक व्यक्ति मोटरसाइकिल से भीरा की तरफ से काफी तेज गति से आता हुआ दिखाई दिया। निरीक्षक अपराध रुद्रभान पांडे मैं हमराहियान द्वारा उक्त व्यक्ति को सतर्कता पूर्वक रोकने का प्रयास किए, लेकिन वाहन चालक न रुकते हुए काफी तेज गति से लालगंज की ओर भागा। चारों तरफ से पुलिस टीम से घिरा हुआ देखकर ऊबड़ खाबड़ कच्चे रास्ते पर हड़बड़ाकर मुड़ गया और कुछ दूर कच्चे रास्ते पर स्थित गड्ढे में मोटरसाइकिल फिसल जाने के कारण रास्ते में बाईं तरफ गिर पड़ा। प्रभारी निरीक्षक देवगांव और समस्त पुलिस बल द्वारा आत्मसमर्पण के लिए चेतावनी देने पर अभियुक्त ने जान से मारने की नीयत से लक्ष्य करके पुलिस टीम पर एक फायर किया।
जिसमें निरीक्षक अपराध रुद्रभान पांडे बाल बाल बचे। बदमाश ने पुनः जान से मारने की नीयत से अपने तमंचे से एक राउंड फायर किया, जो उप निरीक्षक देवेंद्र नाथ दुबे के पास से गुजरा। पुलिस टीम द्वारा आत्मरक्षार्थ जवाबी कार्रवाई की गई, जिसमें बदमाश के बाएं पैर में गोली लगी। बदमाश कराहते हुए जमीन पर गिर गया और तमंचा हाथ से छूट कर गिर गया। अभियुक्त को समय करीब रात के एक बजकर बाईस मिनट पर हिरासत में लिया गया। पुलिस के अनुसार गिरफ्तार अभियुक्त की पहचान 22 वर्ष के हसीब उर्फ शेरू पुत्र मुश्ताक निवासी नत्थूपुर नट बस्ती थाना जीएनपुर जनपद आजमगढ़ के रूप में हुई है। अभियुक्त से भागने और पुलिस पर फायर करने का कारण पूछने पर उसने बताया कि आज सुबह फूलपुर में अपने साथी वाकिफ पुत्र कलाम निवासी नियाउज थाना फूलपुर जनपद आजमगढ़ के साथ स्कॉर्पियो वाहन से एक घटना को अंजाम देने जा रहे थे तो फूलपुर पुलिस से मुठभेड़ हो गई। मेरा साथी वाकिफ पुलिस पर फायर करने लगा और मौका पाकर वहां से भाग गया। बचते बचाते बरदा थाना क्षेत्र में आया। भीरा बाजार में एक जगह अपने चुराई हुई मोटरसाइकिल जो अपने साथी शाहिद आदिल वाकिफ छेदी अकील के साथ जौनपुर में चोरी किया था, उसको लेकर लालगंज होकर जीएनपुर की ओर जाने वाला था कि पुलिस से मुठभेड़ हो गई। पुलिस के अनुसार उसने बताया कि मैं अपने साथियों शाहिद आदिल वाकिफ छेदी अकील के साथ मिलकर दिनांक पंद्रह ग्यारह दो हजार बाईस को ग्राम ओहनी से दो भैंस चोरी किए थे, जिसको बेचने से मेरे हिस्से में मिला रुपया खर्च हो गया। दिनांक 1 जनवरी 2023 को टिकरगाड़ में पंचायत भवन से बैटरी और इन्वर्टर, एलसीडी आदि चोरी किए थे। दिनांक 10 फरवरी 2023 को मैं अपने साथियों के साथ स्कॉर्पियो से कस्बा लालगंज में एक दुकान में चोरी करने की नीयत से आए थे, किंतु मेरे साथी एजाज अहमद, शाहिद आदिल और विश्वनाथ गुप्ता पकड़ लिए गए। मैं और छेदी आकिल वाकिफ मौके से भाग गए। उसने बताया कि हम लोग स्कॉर्पियो वाहन में घूम घूम कर आजमगढ़, मऊ, गोरखपुर, जौनपुर आदि जनपद में भेड़, बकरी, भैंस की चोरी करते हैं और उसे बेचने से जो पैसा मिलता है हम लोग आपस में बांट लेते हैं। पुलिस ने मुकदमा अपराध संख्या तिरासी बटा दो हज़ार तेईस धारा तीन सौ सात, चार सौ ग्यारह, चार सौ तेरह भारतीय दंड विधान और तीन बटा पच्चीस आर्म्स एक्ट पंजीकृत किया है। पुलिस ने उसके पास से एक देशी तमंचा 315 बोर, दो खोखा कारतूस, एक अदद कारतूस 315 बोर और एक चोरी की ग्लैमर मोटरसाइकिल बरामद की है। giraftari और बरामदगी करने वाली टीम में प्रभारी निरीक्षक देवगांव गजानंद चौबे, निरीक्षक अपराध रुद्रभान पांडे, वरिष्ठ उप निरीक्षक Ratnesh Kumar Dubey, head constable Om Prakash Singh, head constable Tanveer Aslam, head constable Sanjay Dubey, constable Shivam Tiwari, constable Kuldeep Verma, उप निरीक्षक देवेंद्र नाथ दुबे, चौकी प्रभारी लालगंज और कांस्टेबल प्रदीप कुमार पटेल, चौकी लालगंज, थाना देवगांव, जनपद आजमगढ़ शामिल रहे।
रात में लगभग डेढ़ बजे थाना देवगांव क्षेत्र में देवगांव बरदा मार्ग पर पुलिस व बदमाशों के बीच में मुठभेड़ हुई है, जिसमें अंतर जनपदीय गैंग का सदस्य हबीब उर्फ शेरू पुलिस मुठभेड़ में घायल हुआ है व इसके बाएं पैर में गोली लगी है। हबीब उर्फ शेरू नट बस्ती जीयनपुर का रहने वाला है व इसके ऊपर आधा दर्जन से अधिक मुकदमे हैं।
यह अभियुक्त फूलपुर, मुबारकपुर व देवगांव से वांछित चल रहा था। मुबारकपुर से ये गौवध निवारण अधिनियम के मुकदमे में वांछित चल रहा था। फूलपुर से 307 का मुकदमा था व देवगांव में चोरी का मुकदमा इसके ऊपर था। इस पूरे गैंग के सभी सदस्यों की पुलिस के द्वारा giraftari करी जाएगी व गैंगस्टर एक्ट की कार्रवाई करी जाएगी व इनके प्रॉपर्टी जब्तीकरण की भी कार्रवाई की जाएगी।